हाँ हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हमारा जो ये आज का टॉपिक्स है electrical measurement for triple E third sem. तो पहले हम ये जानते हैं कि हमारा मेज़रमेंट का पर्पस क्या है, हम मेज़रमेंट क्यों करते हैं। The purpose of measurement system analysis is to qualify measurement system for use by quantity, its accuracy, precision and stability. Students, हम मेज़रमेंट किसी क्वांटिटी को, एक्यूरेसी को जानने के लिए करते हैं। सपोज that अगर हम थर्मामीटर से हम क्या मेज़र करते हैं, एक टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर, और वो बॉडी टेम्परेचर हमारा किस फॉर्म वैल्यू में आता है, आप गौर करके देखेंगे हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर जो वैल्यू आता है वो हमारा एक 98 पॉइंट डिग्री, देखिएगा ये 98 पॉइंट डिग्री सेल्सियस है और ये 98 पॉइंट डिग्री सेल्सियस क्या है, एक नंबर के फॉर्म में है। तो हम मेज़र ऐसा करते हैं जो मेज़रमेंट हमारा एक नंबर के फॉर्म में आ रहा है, एक फिजिकल क्वांटिटी को मेज़र कर रहे हैं एक नंबर के फॉर्म में। किस लिए? क्योंकि कोई भी चीज़ों को एक एक्यूरेसी जानने के लिए कि कितना एक्यूरेसी है। हम, हम एक अंदाज लगाते हैं कि इसकी बुखार है किसी पर्सन को, वो कितना टेम्परेचर होगा, तो वो हम थर्मामीटर से हम मेज़र करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो हम थर्मामीटर से मेज़र करते हैं। मान लीजिए हम एक एनर्जी मीटर को एग्जांपल में देखते हैं। If we measure, if we measure energy meter, it give value in number like 201, 202 kilowatt. देखिए एनर्जी मीटर मैंने पिछले क्लास में बताया था, जो हमें बिजली बिल की खपत जो होती है वो किस फॉर्म में आता है, नंबर के फॉर्म में। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, नंबर के फॉर्म में आता है। तो मेजरमेंट हमारा एक एक्यूरेसी देता है, एक क्वांटिटी का एक एनालिसिस करता है क्वांटिटी को। मेजरमेंट सिस्टम यूज करता है क्वांटिटी इट्स एक्यूरेसी को, स्टेबिलिटी देता है, स्टेबिलिटी देता है कि आपका जो है कितना आपका, इसमें एक्यूरेसी है। और सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊं तो ये हमारा सिंपल लैंग्वेज है कि the purpose of measurement is to present measured value to numerical value. बहुत सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ये है कि द पर्पस, क्या पर्पस है हमारा, the purpose of measurement is to present measured value to numerical value. जो हमने मेजर्ड वैल्यू किया उसको न्यूमेरिकल वैल्यू में कन्वर्ट करना। जैसे थर्मामीटर को देखिए, मेजर किया थर्मामीटर से, न्यूमेरिकल वैल्यू हमें मिला 98.7 डिग्री फ़ारेनहाइट। ये आपको न्यूमेरिकल वैल्यू मिलता है तो हमें ये पता चलता है कि हमें कितना मेजर किया गया, इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट। ओके स्टूडेंट्स, ये बात को हमें ध्यान रखना है।
अब हमें now difference between the measured value and true value. Measured value क्या होता है? जैसे अभी पिछले क्लास में देखा कि measured value to numerical value में लाया गया। देखिए ये measured value to numerical value में लाया गया, तो हम मेजर्ड वैल्यू जानते हैं क्या होता है। मेजर्ड वैल्यू वो होता है कोई ऐसा वैल्यू जो एनी वैल्यू और any reading calculated from measurement system और measuring instrument is known as measured value. अगर मेजर्ड वैल्यू की बात करें तो कोई एक इंस्ट्रूमेंट से आप मेजर करते हैं, आप कोई इंस्ट्रूमेंट से मेजर्ड करते हैं, लाइक अ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। ठीक है स्टूडेंट्स, आप मेजर्ड करते हैं मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से, तो ये जब आप मेजर्ड करते हैं मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से तो वो आपका मेजर्ड वैल्यू देता है। तो जब आपका ये मेजर्ड वैल्यू मिलता है तो आप उसको कहते हैं कि ये एक मेजर्ड वैल्यू है एक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट द्वारा। सपोज द थर्मामीटर, आप थर्मामीटर से क्या करते हैं, एक मेजर्ड करते हैं, एक वैल्यू को मेजर्ड करते हैं, that is called a measured value. आपका ये मेजर्ड वैल्यू जो है ये क्या करता है कि आपको एक नंबर के रूप में आपका वैल्यू देता है, जिसको कहते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपका मेजर्ड वैल्यू है। Now come the now come to the point true value. True value क्या होता है? Any value calculated from rated value is known as true value. ऐसा वैल्यू जो रेटेड वैल्यू है, ट्रू वैल्यू का मतलब ये हो गया कि जो रेटेड वैल्यू है आपको वो वैल्यू जो है वो रेटेड है, मतलब वो पहले से फिक्स है। जैसे सपोज that एक मशीन मान लीजिए, एक मशीन लीजिए जो ऑलरेडी पहले से रेटेड है और उसको रेटेड वैल्यू कहते हैं। जैसे तीन एम्पियर चार एम्पियर पहले से पता है कि चार एम्पियर है, ठीक है, और वो रेटिंग उसका दिया हुआ, जैसे आप बल्ब लाते हैं तो उसमें पहले से लिखा होता है कि ये it's work on two twenty volt. Okay students, ये it's work on true two twenty volt, ये ट्रू वैल्यू दिया हुआ है आपका, ये रेटेड वैल्यू है, ये रेटिंग उस पर कोई भी ट्रू वैल्यू का मतलब ये होता है कि रेटिंग उसका दिया हुआ है, पहले से पता है आपका उस वैल्यू के बारे में, वो ट्रू वैल्यू है। ठीक है स्टूडेंट्स, जैसे मान लीजिए किसी को बुखार आता है ninety eight point, ninety eight degree Celsius पे, तो आपको ये पता है कि ये वैल्यू जो है रेटेड है, कितने भी बुखार आता है, ये ट्रू वैल्यू है, ये रेटिंग है। किसी बल्ब का रेटिंग दिया होता है, किसी चीज़ का रेटिंग दिया होता है। मैं इसके एग्जाम्पल में समझाने की कोशिश करता हूँ स्टूडेंट्स, मैं आपको दिखाता हूँ एक, सपोज that मैं एक फिगर दिखाता हूँ रेटेड वैल्यू का। Just come one point, okay come one point, just rated value. Okay students, ये ट्रू वैल्यू। ओके, आप इसको देखेंगे तो ट्रू वैल्यू क्या है, एक मशीन है, एक ये आपका ये मशीन जो है, और ये मशीन सिंपली रेटेड कर रहा है, ठीक है, रेटिंग दिया हुआ है इस मशीन का, और ये एक टेक्नोमीटर है जिससे हम इसका स्पीड को मेजर करते हैं आरपीएम में। ओके स्टूडेंट्स, ये मशीन को हम मेजर करते हैं। जैसे इसका ट्रू वैल्यू है, any value calculated from rated value is known as true value. इसको मेजर, इसके पहले से रेटिंग दिया हुआ है इस मोटर का, ठीक है, और ये टैकोमीटर से हम मेजर करते हैं। तो ये टैकोमीटर से जो मेजर करने का जो वैल्यू आता है ना, वो उसको मेजर्ड वैल्यू कहते हैं स्टूडेंट्स। सपोज that नीचे की डायग्राम में आप देखेंगे तो आप इसको देखेंगे तो ये जो है आपका सिस्टम इनपुट है, यानी कि आपने यहाँ पे ट्रू वैल्यू दिया, यानी कि जो हमारा ये मोटर है वो सिस्टम इनपुट है, ट्रू वैल्यू है, क्योंकि इसकी वैल्यू पहले से पता है। देखिए ये, ये जो एन टी है three thousand, thirty three, three thousand three hundred thirty three R P M पे ये रोटेट करता है, ये पहले से पता है। और जो टेकोमीटर, ये जो ये मीटर दिख रहा है, इसको, इससे स्पीड को मेजर किया गया तो वैल्यू आया three thousand three hundred thirty one R P M, ठीक है। तो कुछ वैल्यू में अंतर आया ना, तो ये जो वैल्यू में जो अंतर आया है ना, ये मेजर्ड वैल्यू है। आप मेजरिंग करके जब निकालें तो कुछ वैल्यू में फ़र्क आता है। ट्रू वैल्यू जो पहले से वैल्यू पता है, रेटेड वैल्यू है, जैसे इसकी आरपीएम में दिया हुआ था और ये आपको टेकोमीटर से आपने मेजर किया तो उसकी वैल्यू कुछ डिफरेंस आया, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल में सिस्टम है और ये सिस्टम मैंने ट्रू वैल्यू है, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया, वो हमारा जो आया वो मेजर्ड वैल्यू है। मेरा कहने का मतलब ये है कि ट्रू वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू का मतलब ये समझ आइए कि जैसे सपोज that कि आप कोई बल्ब लाते हैं और वो बल्ब कंजप्शन करता है 220 वोल्ट, लेकिन आपके घरों में अचानक वोल्टेज बढ़ जाने से क्या हो जाता है, वो फ्यूज़ हो जाता है। तो वो मैं ये कहता हूँ कि वो वैल्यू जो है आपका जो ट्रू वैल्यू है उससे मैच नहीं किया, ठीक है, तो वो मेजर वैल्यू हो गया स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो हमारा ये था, अ, समझाने का मतलब ट्रू वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू। ओके, तो मैं ये आपको समझा रहा था कि ट्रू वैल्यू क्या होता है, मेजर्ड वैल्यू क्या होता है। अब मैं आपको ये चीज़ ट्रू वैल्यू और मेजर वैल्यू समझ गए होंगे कि ट्रू वैल्यू होता है any value calculated from rated, rated simple rated value is known as true value. Okay students, अब चलते हैं एरर। देखिए एरर तभी ना आएगा जब ट्रू वैल्यू से मेजर्ड वैल्यू पे डिफरेंस हो। एरर कब आएगा? ट्रू वैल्यू पहले से दिया हुआ था, ये ट्रू वैल्यू है, ये एरर कब आएगा? देखिए सिंपल सा स्टूडेंट्स, ट्रू वैल्यू जो आपका मान लीजिए पहले से दिया हुआ है, मेजर आपने 220 वैल्यू होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स, आपका 220 होना चाहिए और मेजरिंग करने के बाद आपको आ रहा है 210 वोल्ट, मान लीजिए 220 हमारा ये एक मेजर्ड वैल्यू है, ठीक है, ट्रू वैल्यू है, लेकिन ये ट्रू वैल्यू ना होकर मेजर्ड वैल्यू हमारा आ रहा है टू हंड्रेड टेन। तो two twenty minus two hundred ten क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, इक्वल टू कितना डिफरेंस पड़ गया, ठीक है, तो टेन का। तो ये जो आपका है एरर आया, जो ये, ये जो टेन आया ना वो एरर आया स्टूडेंट्स, वो टेन जो आपको आया एरर आया। ओके स्टूडेंट्स, तो वो मैं रिप्रेजेंट एरर को डेल्टा से, ये डेल से रिप्रेजेंट करते हैं, ये डेल से रिप्रेजेंट करते हैं। एम जो है आपका मेजर्ड वैल्यू है और एटी जो है ट्रू वैल्यू है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा एम जो हो गया मेजर्ड वैल्यू हो गया और एटी हमारा ट्रू वैल्यू हो गया। तो ये हमारा ये आपका एरर निकल गया। अब now come the point on electrical instrument. अब हम इस बात से अब जब अवगत हो गए कि सारे मेजर्ड वैल्यू क्या होता है, ट्रू वैल्यू क्या होता है, तो हम आते हैं इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट। जैसे आपको अभी तक मैंने बता दिया कि पर्पस ऑफ मेजरमेंट सिस्टम किसको कहते हैं, ट्रू वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू किसे कहते हैं, एरर क्या होता है। अब now come point on electrical instruments. तो स्टूडेंट्स इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स का मतलब होता है कि the instrument which are use to measure electrical quantities are called electrical instruments. वैसे क्वांटिटी जो आप मेजर करते हैं इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज को, इसको कहते हैं इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट। एग्जांपल में एम मीटर हो गया, वोल्ट मीटर हो गया, वाट मीटर हो गया, एनर्जी मीटर हो गया। Students, the instrument which are use to measure electrical quantities are called electrical instruments. Ammeter, volt meter, watt meter, energy meter. Students, electrical instrument can also be classified as, दो प्रकार से इसको क्लासिफाइड करते हैं स्टूडेंट्स। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट को दो प्रकार से क्लासिफाइड करते हैं। एक है हमारा absolute instrument, okay students now come on the point that's, एक हमारा है एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट और एक है सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट स्टूडेंट्स। हमारा एक एब्सोल्यूट, देखिए स्टूडेंट्स एब्सोल्यूट का मतलब होता है पूर्ण, कंप्लीट, अल्टीमेट। मैंने यहाँ पर मीनिंग लिखने की कोशिश किया था, अल्टीमेट, सुप्रीम। तो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट दो प्रकार से क्लासिफिकेशन किया गया है, absolute instrument, secondary instrument. Okay student, तो एब्सोल्यूट का मतलब तो पूर्ण, कंप्लीट, सुप्रीम। ओके स्टूडेंट, तो अल्टीमेट, अ, आपका मतलब है कि एब्सोल्यूट के बारे में आप चलो थोड़ा डिफिनीशन बताता हूँ मैं। तो एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट उसे कहते हैं कि those instrument which give magnitude of a quantity in terms of some constant of instrument. देखिए एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट आपको एक मैग्नीट्यूड के साथ साथ एक कांस्टेंट वैल्यू देता है terms of some constant of the instrument. जो क्वांटिटी हमें मिलती है वो सम कांस्टेंट के रूप में मिलती है। इसको कैलिब्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब कि इसे ऑलरेडी पहले से एब्सोल्यूट है, ये पहले से पूर्ण है, पहले से सुप्रीम है।
इसका यूज जो है लैबोरेटरी में किया जाता है, कैलिब्रेशन एंड स्टैंडर्डाइजेशन। इसको आप एक तरह से समझ सकते हैं कि एक स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट है, इससे हम दूसरे से कंपैरिजन करते हैं। एक जो एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट बनता है ना इंस्ट्रूमेंट स्टूडेंट्स, वो एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट जो है हम दूसरे फॉल्ट इंस्ट्रूमेंट से हम कंपैरिजन करते हैं, क्योंकि एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट ऑलरेडी पूर्ण है, कंप्लीट है, सुप्रीम है, हेड है सभी इंस्ट्रूमेंटों का। तो इससे हम फॉल्ट इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं कि फॉल्ट इंस्ट्रूमेंट में सच में फॉल्ट है या नहीं, ये एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट के वैल्यू से मेजर करके देखते हैं स्टूडेंट्स। तो ये दो instruments which give magnitude of a quantity in terms of some constant of the instrument, these are used in lab for the purpose of the calibration and standardization. Example tangent galvanometer. Instrument में एक जो टेंजेंट गैल्वेनोमीटर होता है, इसका ये एब्सोल्यूट, अ, इंस्ट्रूमेंट होता है, यानी कि पूर्ण इंस्ट्रूमेंट होता है, सुप्रीम इंस्ट्रूमेंट होता है, अल्टीमेट इंस्ट्रूमेंट होता है, कंप्लीट इंस्ट्रूमेंट होता है। और यह इस, इस इंस्ट्रूमेंट से हम फॉल्टी इंस्ट्रूमेंट से कैलिब्रेशन करते हैं, कंपैरिजन करते हैं स्टूडेंट्स। ओके, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। नाउ दूसरे पॉइंट पे चलते हैं, secondary instrument. Secondary instruments come on this page. Those instrument, these instruments give magnitude of the quantity directly on the scale. Instrument ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट जो आपको स्केल पे, आपको स्केल ऐसा इस प्रकार का मैं बताने की कोशिश करता हूँ आपको, लाइक this point, कि ये इस प्रकार का स्केल होता है, आप देखते हैं। ओके, और ये इस तरह का होता है और ये स्केल मेजर करता है वन टू थ्री ये फोर। मान लिया जाए, ये देखिए ये पॉइंटर है, ये इसको कहते हैं स्केल, इसको कहते हैं स्केल। ओके स्टूडेंट, ये इसको कहते हैं स्केल। ये पॉइंटर, ये जो मैं पॉइंट कर रहा है ना, ये पॉइंटर है, और ये one two three four value है स्टूडेंट, ये इंस्ट्रूमेंट का। तो this instrument give magnitude of the quantity. देखिए magnitude one two three four represent कर रहा है magnitude of the quantity directly on a scale. मान लिया आपको जैसे ही आपको मान लिया वन पे टू पे थ्री पे फोर पे कितना है, मान लीजिए कोई वैल्यू देता है, अचानक लगत डायरेक्टली वैल्यू दे रहा है one two three four by the help of pointer, इस पॉइंटर से स्टूडेंट, इस पॉइंटर से पी फॉर, मैं पी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ पॉइंटर। ओके, थोड़ी सी फिगर मेरी खराब हो सकती है लेकिन मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, ठीक है स्टूडेंट्स। ये आपको पॉइंटर है, ओके स्टूडेंट, पी। और ये पॉइंटर जो है स्टूडेंट्स, ये डायरेक्टली स्केल पे वैल्यू को बता देता है स्टूडेंट्स। तो these instruments give magnitude of the quantity directly on the scale, ये स्केल पे डायरेक्टली वैल्यू को बताता है स्टूडेंट्स, तो इसको सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं। These instrument give magnitude of the, magnitude का वैल्यू, मैग्नीट्यूड का मतलब क्या होता है, वैल्यू, वैल्यू किसी चीज़ का value of the quantity, magnitude of the quantity डायरेक्टली ऑन स्केल, ये आपको स्केल पे बता रहा है students with the instrument. This instrument calibrated with the help of absolute instrument. अब बात वही आ गई ना कि ये इंस्ट्रूमेंट को कैलिब्रेटेड करते हैं किससे, एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट से। ये इंस्ट्रूमेंट सही है या नहीं है, ये लास्ट पॉइंट देखिएगा स्टूडेंट्स, ये जो करा these instruments, these instruments, ये पॉइंट देखिएगा, these instruments are calibrated. ये कैलिब्रेटेड मतलब उससे उसकी तुलना की जाती है with the help of absolute instrument. Absolute instrument से मैंने बताया था ना कि एब्सोल्यूट वो ऑलरेडी पूर्ण होता है, ऑलरेडी कंप्लीट, ऑलरेडी सुप्रीम होता है, जो लैब में होता है वो बिल्कुल सच ही होता है। तो उसका तुलना हम सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट को कंपैरिजन करते हैं कि हमारा सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट खराब तो नहीं है, चेक करते हैं कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। Like example frequency meter, volt meter, ये सारे सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स में आते हैं स्टूडेंट्स। ओम मीटर, ये सारे सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स में आते हैं। और इसकी अगर मानिए कोई प्रॉब्लम होती है सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स में तो उसकी कैलिब्रेशन हम किससे करते हैं, एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट से। तो ये आपको प्रैक्टिकल लाइफ में हमें मिलता है। प्रैक्टिकल लाइफ में जैसे हम लोग अभी प्रैक्टिकली कर रहे हैं कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स पे, तो ये प्रैक्टिकल लाइफ में हमें इसको ये मिलता है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये हमारा आपका ये सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स हो गया स्टूडेंट्स। मैं आपको समझाना चाहूँगा कि देखिए जैसे सपोज that ये वैल्यू है आपका मीटर है, अब मैं आपको थोड़ी पॉइंट बाय पॉइंट और भी समझाना चाहूँगा कि ये चूँकि आपका देखिए एनालॉग ये मीटर है, ये आपका जिससे देखिए ये एक मीटर जो है इसको एनर्जी मीटर करते हैं स्टूडेंट्स, जब वो घरों में लगा भी रहता है आपको। तो ये जो एनर्जी मीटर है आपका स्टूडेंट्स वो ऑलरेडी क्या शो कर रहा है, टू सिक्स नाइन एट जो वैल्यू है ना, वो टू सिक्स नाइन एट जो है ये मेजरमेंट शो कर रहा है, मेजर्ड करके बता रहा है कि कितनी वैल्यू है। तो मैं आपको फिर से रिवीजन करा दूँ कि पर्पस ऑफ मेजरमेंट जो मैंने पहले फर्स्ट पॉइंट पे बताया था, एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मैं फिर से बता रहा हूँ कि देखिए पर्पस ऑफ मेजरमेंट क्या करता है, करंट एम्पियर आ रहा है और आप जो घरों में जो ये मीटर लगा होता है, ये मीटर से आपको टू सिक्स नाइन एट यानी कि इतनी आपकी कंजप्शन हो रहा है। तो ये आपका एक एग्जाम्पल है स्टूडेंट्स। फिर मैं आपको एक पॉइंट्स और आपको डिफरेंस डिफरेंस करता हूँ। इसको one two eight twelve point eighty two volt जो आपको शो कर रहा है ना, ये डिजिटल मीटर है स्टूडेंट, डिजिटल मीटर है। और इसको कहते हैं एनालॉग, ये इसे एनालॉग कहते हैं, ये डिजिटली है और इसको कहते हैं एनालॉग इंस्ट्रूमेंट। तो ये डिजिटली शो कर रहा है स्टूडेंट्स। तो जो डिजिटली शो कर रहा है ना, वो जैसे ट्वेल्व पॉइंट एटी टू, इसको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं और इसको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट्स इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं स्टूडेंट्स। तो ये पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। तो चलो स्टूडेंट्स हम आपको बताते हैं इंस्ट्रूमेंट्स का क्लासिफिकेशन कितना होता है। तो इंस्ट्रूमेंट जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स है वो दो प्रकार का होता है, एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट और एक हमारा absolute instruments and second is first absolute instrument and second is secondary instruments students. और ये सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स आपका डिफाइन किया गया है एक एनालॉग एक डिजिटल। मैंने अभी आपको बताया कि एनालॉग क्या होता है और डिजिटल क्या होता है इंस्ट्रूमेंट। एनालॉग इंस्ट्रूमेंट जो आपको अभी आपको पिक्चर में दिखाया था एनालॉग और डिजिटल, मैं आपको कोशिश करता हूँ फिर से आपको वो पिक्चर को दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। ओके स्टूडेंट्स, लाइक this, ये आपको ये आपका ये आपका इंस्ट्रूमेंट्स है जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स है। देखिए 12.82 वोल्ट्स रिप्रेजेंट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स है और ये आपका एनालॉग इंस्ट्रूमेंट्स है। ओके, तो ये आप इस तरह से आप समझ गए होंगे। तो आपका एनालॉग है और ये डिजिटल हमारा हो गया। ओके स्टूडेंट्स, ये हमारा एनालॉग हमारा हो गया और ये डिजिटल हो गया। और एनालॉग में दो प्रकार का हो गया, डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स और null instruments. Okay, deflecting instruments and null instruments. तो डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स का मैं आपको दिखाता हूँ। डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स इस, इस प्रकार का होता है। देखिए स्टूडेंट्स, ये सुई है हमारा, एक्चुअली में ये हमारा जो है ये पॉइंटर, ये शो कर रहा है पॉइंटर हमारा। ओके, तो ये पॉइंटर जो है और ये डिफ्लेक्टिंग करता है। जैसे ही हमने करंट को दिया तो ये हमारी जो ये पॉइंटर है ना, ये ये स्केल है, ये स्केल है, तो ये ये हमारा स्केल है। ओके स्टूडेंट, तो ये स्केल पे पॉइंटर जैसे ही करंट देता है तो ये डिफ्लेक्ट करता है, तो इसको कहते हैं डिफ्लेक्शन। ठीक है, डिफ्लेक्शन करंट। और मैं ये देखिए मैग्नेट के फील्ड में करंट को यहाँ पे मूविंग कॉइल है और इसके नीचे से करंट दिया जाता है, तो ये डिफ्लेक्शन करता है तुरंत। ठीक है, तो ये डिफ्लेक्शन जो है आपको, ये डिफ्लेक्टिंग टाइप का इंस्ट्रूमेंट्स हो गया। तो यहाँ पे आप देखिएगा डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स आपको यहाँ पे अभी भी शो कर रहा है, ये डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गया हमारा। ओके स्टूडेंट्स, ये डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गया और ये हो गया नल इंस्ट्रूमेंट्स। देखिए स्टूडेंट, नल इंस्ट्रूमेंट्स का वैसे अब हमारे अभी सिलेबस में नहीं है पढ़ना, बट मैं आपको एक बार बता दूं, नल इंस्ट्रूमेंट वैसा है जैसे तराजू जो आप देखते होंगे, दोनों का वैल्यू इक्वल होता है। दो के जी इधर रखते हैं, जो कहते हैं ना दो के जी का वो वैल्यू रखते हैं, और दो के जी का सब्जी, जब सब्जी लेने जाते हैं तो वो जो तराजू में रखते हैं दो के जी का एक पत्थर का वैल्यू और ऊपर से इधर सब्जी, तो वो नल इंस्ट्रूमेंट्स में आ गया, तो वो हमें पढ़ना नहीं है इंस्ट्रूमेंट्स। अब डिफ्लेक्टिंग में तीन प्रकार का हो गया, इंडिकेटिंग, इंटीग्रेटिंग और रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स। तो इंडिकेटिंग, इंटीग्रेटिंग, रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स जो इंटीग्रेट इंडिकेट करता है, मतलब ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो इंटीग्रेट करता है, मतलब वो दिखाता है, वो इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट हो गया। मैं आपको इसका डिटेल में बताऊंगा अभी नेक्स्ट क्लास में, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा एक ब्रीफ नहीं बता पाऊंगा, एक समरी में बताता हूँ। इंडिकेट करता है वो इंस्ट्रूमेंट को इंडिकेटिंग करते हैं। इंटीग्रेट मतलब जोड़ता है, वैल्यू को जोड़ता है, मतलब रिकॉर्ड रखता है, मतलब वैल्यू को जोड़ कर रखता है, उसको कहते हैं इंटीग्रेट। एंड रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट जो वैल्यू को रिकॉर्ड करके रखता है, that is called है रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स स्टूडेंट्स। तो मैं आज क्लास को मैं इतना ही समाप्त करता हूँ। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको तीन का इंडिकेटिंग, इंटीग्रेटिंग और रिकॉर्डिंग पे डिटेल क्लास लूँगा स्टूडेंट्स। ओके, तो उम्मीद है कि आप लोग ने अच्छे से समझा होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम होगा तो मुझे आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हो। Okay student, thank you.